चावंडिया भोपा के वापस लौटने के बाद रानी जयमती हीरा को पीटती है और ईर्ष्यावश उसे खूब खरी खोटी सुनाती है कि तू भोज पर रीझ गई है, भोज ने रात को तुझे छुआ तो नहीं और क्या क्या बात हुई बता। जब हीरा सारी बात सही सही बताती है तब रानी जयमती वापस हीरा को मनाती है, उसे खूब सारा जेवर देती है। एक दिन रात को हीरा और रानी जयमती सवाई भोज से मिलने नौलखा बाग की ओर जा रही होती हैं। संयोग से उस दिन नीमदेव जी पहरे पर होते हैं और वो रानी की चाल से रानी को पहचान जाते हैं। रानी नीमदेव जी को देख पास ही भटभूजे की भाड़ में जा छुपती है, जिसे नीमदेव जी देख लेते हैं और हीरा से पूछते हैं कि हीरा भाभी जी को इतनी रात को लेकर कहाँ जा रही हो। हीरा सचेत होकर कहती है कि बायसा को पेट घनों दुखे हैं, इस वास्ते भड़बूजे के यहाँ आए हैं। ये झाड़ फूंक भी करना जानता है, बतावा ने आया है। नीमदेव जी को हीरा की बात पर विश्वास नहीं होता है। भड़बूजा की भाड़ में छिपी रानी को निकालते हैं और हीरा को कहते हैं कि हीरा तुझे इस सच की परीक्षा देनी होगी। हीरा परीक्षा देने के लिए तैयार हो जाती है। नीमदेव जी लोहार को बुलवाते हैं और लोहे के गोले गर्म करवाते हैं। लोहार भट्टी पर लोहे के बने गोलों को तपाकर एकदम लाल कर देता है। जब लोहार लोहे के तपते हुए गोले चिमटे से पकड़कर हीरा के हाथ में देने वाला होता है, तब नीमदेव जी हीरा से कहते हैं कि यदि तू सच्ची है तो तेरे हाथ नहीं जलेंगे और अगर तू झूठ बोल रही होगी तो तेरे हाथ जल जाएंगे। हीरा लोहे के गर्म गोलों को देखती है तो एक बार पीछे हट जाती है और रानी की ओर देखती है। फिर अचानक हीरा को लाल तपते हुए गोले के ऊपर एक चिंटी चलती दिखाई देती है तो वो समझ जाती है कि यह बायसा का चमत्कार है और वह तपते हुए गोले को अपने हाथों में ले लेती है। इस पर नीमदेव जी कहते हैं कि रानी जी के पेट में दर्द था तो भड़बूजे को ही महलों में बुलवा लेते। इतना कहकर नीमदेव जी वहां से चले जाते हैं। इसके बाद नीमदेव जी दरबार में राव जी के पास जाकर रानी की शिकायत करते हैं और कहते हैं कि कहीं बगड़ावत भाई रानी को उठाकर न ले जाएं। राव जी जवाब देते हैं कि रान में आप जैसे उमराव हैं, ऐसे कैसे कोई रानी को उठाकर ले जा सकता है। रानी जयमती दूसरे दिन हीरा के हाथ बगड़ावतों को संदेश भेजती है कि आप कुछ दिन तक यहीं बिराजो, नौलखा बाग को छोड़कर कहीं मत आना जाना, महलों की ओर भी नहीं आना, नहीं तो लोग समझेंगे बाईसा त्रिया चरित्र है। रानी जयमती का ये संदेश नियाजी को ही देकर हीरा वापस लौट आती है। जब रानी हीरा से पूछती है कि सवाई भोज से क्या बात हुई तो हीरा बताती है कि सवाई भोज से तो मैं मिली ही नहीं, मैं तो नियाजी से ही मिलकर वापस आ गई हूँ। तब रानी कहती है कि तूने नियाजी से बात क्यों करी, तुझे सवाई भोज से मिलने भेजा था और तू नियाजी से ही मिलकर वापस आ गई। हीरा कहती है, रानी जी आपका आज मुझ पर से भरोसा उठ गया है, अब आपका और मेरा मेल नहीं हो सकता है, अब मैं आपके साथ नहीं रह सकती। रानी हीरा को मनाती है और उसकी बड़ाई करती है, कहती है हीरा तेरे को मैं सारे श्रृंगार करवाऊंगी और हीरा को अपने कपड़े और सारे गहने देती है।
मनाती है और हीरा से कहती है, तू मेरा साथ मत छोड़। रानी हीरा से कहती है, हीरा यहाँ से कैसे निकला जाए, कोई उपाय करो। हीरा कहती है, राव जी का चारों ओर पहरा लगा हुआ है, क्या करें? राव जी को तो हम सुआ का शिकार करने भेज देंगे, मगर पहरे का क्या करेंगे? हीरा कहती है, बाईसा आप पेट दुखने का झूठा बहाना करो। रानी हीरा की सलाह अनुसार ऐसा ही करती है। हीरा राव जी के दरबार में जाकर फरियाद फरियाद चिल्लाती है। राव जी पूछते हैं, हीरा क्या बात है? हीरा कहती है, दरबार बाईसा के पेट में बहुत दर्द हो रहा है और लगता है बीमारी इनकी जान लेकर ही छोड़ेगी। राव जी नीमदेव जी को कहते हैं, भाई नीमदेव, रानी जी की बीमारी बढ़ती ही जावे है, कोई अच्छा जाना माना भोपा हो तो पता करवाऊं, छह महीनों से ये बीमारी निकल ही नहीं रही है। नीमदेव जी उर्दू के बाजार में आते हैं। वहां उन्हें चावैया भोपा मिलता है और नीमदेव जी से कहता है कि डाकन, डायन, भूत, छोट प्रेत, मूठ, दुष्ट आत्मा को तो मैं मिनटों में खत्म कर देता हूँ। उसे नीमदेव जी अपने साथ महलों में ले जाते हैं। नीमदेव जी हीरा से कहते हैं कि इसे ले जा और तेरे बाईसा को दिखा। हीरा भील को रानी जयंती के महल में ले जाती है। रानी अपनी माया से भोपा में भाव डाल देती है, जिससे भोपा राव जी के पास आकर कहता है कि मैं रानी जी को ठीक कर सकता हूँ। भोपा ने बताया कि रानी जयंती ने भैरू जी से अपने लिए राजा जैसा वर मांगा था। उन्होंने राजा जैसा वर तो पा लिया, मगर भैरू जी की जात अभी तक नहीं जिमाई, इसलिए भैरू जी का दोष लग गया, जात जिमानी पड़ेगी। नीमदेव जी हीरा से पूछते हैं कि जात जिमाने में क्या लगेगा। हीरा बताती है कि बारह मन का पोआ, बारह मन की पापड़ी, बारह मन का सुवर जिसके बाल खड़े नहीं होवे, खून निकले हुआ नहीं हो, को बायसा पर वार कर छोड़ो तो बायसा बचे, नहीं तो नहीं बचेगी। और यह टोटका राव जी के हाथ का ही लगेगा और किसी के हाथ का सुअर नहीं चढ़ेगा। और ये बात सुनते ही राव जी सुअर का शिकार करने के लिए अपनी सेना तैयार करने का हुक्म देते हैं। उसमें सभी उमराव दियाजी, कालूमीर, सावर के उमराव और रावजी के खासम खास सरदार और पाँच सौ घुड़सवार तैयार हुए। इतने में दियाजी ने कहा, रावजी महलों में पहरा अच्छा लगाना, क्योंकि चौबीस बगड़ावत भाई नौलखा बाग में डटे हुए हैं, वो कहीं रानी सा को उठाकर न ले जाए। राव जी कहते हैं, वो तो मेरे भाई हैं और उन्होंने ही मेरी शादी करवाई और पैसा भी उन्होंने ही खर्च किया, वो ऐसा नहीं कर सकते। फिर भी राव जी शिकार पर जाने से पहले नीमदेव जी को पहरे की जिम्मेदारी सौंप कर जाते हैं। उधर रानी जयंती अपने पसीने से एक सुआ बनाती है, उसका वजन बारह मन होता है और अपनी माया से उसे राव जी के आगे छोड़कर कहा कि ये सुवर्ण राजा जी को नाग पहाड़ से भी आगे दौड़ाता हुआ ले जाना और चार दिनों तक वापस आने का अवसर मत देना। इस तरह राव जी सुवर के पीछे पीछे नाग पहाड़ से आगे निकल जाते हैं। नाग पहाड़ पहुंचकर वह माया से बना सुअर गायब हो जाता है।